Good morning students, online class में क्लास वन फिर से आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी मुतफर्रिक जुमलों की मश्क, the revision of miscellaneous sentence. तो यहाँ है, ये आम का दरख्त है। ये किस चीज का दरख्त है? आम का दरख्त है। दरख्त को पेड़ भी कहते हैं, दरख्त को पेड़ भी कहते हैं, ट्री भी बोलते हैं। इस पेड़ पर फल आते हैं, इस पेड़ पर फल आते हैं। आम खुश जायका फल है, आम खुश जायका फल है। यहाँ है, देखो बच्चों, सामने स्कूल की तस्वीर है। ये किस चीज की तस्वीर है? स्कूल की तस्वीर है। स्कूल में बहुत से कमरे होते हैं, स्कूल में बहुत सारे क्लासरूम्स होते हैं, बहुत से कमरे होते हैं। स्कूल में तालीम दी जाती है। स्कूल में क्या दी जाती है? तालीम दी जाती है, शिक्षा दी जाती है। यहाँ है घोड़ा। घोड़ा एक चौपाया है। घोड़ा क्या है? एक चौपाया है। इसकी चार टांगे होती हैं। चौपाया किसे कहते हैं? जिसके चार टांगे हों, जिसकी चार पैर हों, उसको चौपाया बोला जाता है। ये बहुत तेज दौड़ता है, ये बहुत तेज दौड़ता है। ये सवारी के काम आता है, ये सवारी के भी काम आता है। ये एक जगह से दूसरी जगह यदि जाना हो तो उसमें भी ये काम आता है। यहाँ है किताब। किताब अनमोल दौलत है। किताब क्या है? बहुत अनमोल दौलत है। किताब से हर तरह की मालूमात हासिल होती है। किताब से हर हर तरह की मालूमात हासिल होती है। किताब दोस्त का काम करती है। किताब दोस्त का काम करती है। बच्चों, किताब से आप लोग दोस्ती करिए। सारा दोस्त आपका आपसे कट्टी हो जाएगा, छोड़ देगा आपको, लेकिन किताब कभी नहीं होगा। किताब हमेशा जो भी आप इल्म हासिल कर किए रहिएगा वो हमेशा आपका साथ निभाएगा। कहीं भी किसी भी टॉपिक में अगर फंस जाइएगा, अगर आपके पास इल्म होगा तो उससे आप बाहर आसानी से निकल जाइएगा। किताब से अच्छा दोस्त कुछ नहीं है। किताब से बढ़िया दोस्त कोई भी नहीं है। किताब दोस्त का काम करती है। कोई भी किताब अगर एक बार आपको याद नहीं होता है उस चीज़ को आप दस बार याद करते हैं, वो आपके मन में सेट हो जाएगा, वो फिर निकलेगा भी नहीं, हमेशा हमेशा के लिए वो आपके माइंड में आ जाएगा।
इसलिए आप लोग बहुत ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए, घर में अपने बड़ों की बात मानिए और अच्छे से रहिए। यहाँ है बकरी। बकरी एक छोटा जानवर है। बकरी एक छोटा जानवर है। ये दूध देती है। ये दूध देती है। बकरी अक्सर घरों में पाली जाती है। अक्सर बकरी घरों में पाली जाती है। इसका दूध मुफीद होता है। इसका दूध मुफीद होता है, फ़ायदेमंद होता है। ठीक है बच्चों, आज मैंने ये पढ़ाया है, आप लोग भी इसको पढ़िएगा और समझिएगा। मैं इसका दूसरा पार्ट अगले डे दूसरे वीडियो में पढ़ाऊंगी। Thank you.